आज के वीडियो में आप जानेंगे कि मुरैया के पौधे की देखरेख कैसे करते हैं। इसे मधुकामिनी भी कहा जाता है। इसमें दो तरीके की वैरायटी आती है, एक तो डॉफ वैरायटी होती है, एक लॉन्ग वाली वैरायटी होती है। मधुकामिनी को मुरैया बहुत ही आप कह सकते हैं कॉमन नेम से जाना जाता है और नर्सरी पर अभी आपको फिफ्टी रुपीज़ में बहुत आसानी से मिल जाएगा। इसके फूल आप देख रहे हैं गुच्छों में आते हैं और जैस्मिन की ही एक वैरायटी होती है। इस पौधे को लगाने के लिए वेल ड्रेन सॉइल चाहिए और यदि आप बीजों से लगा रहे हैं तब भी ये पौधा बहुत आसानी से लग जाता है, लेकिन बीज लगाने के लिए आपको रेनी सीज़न में या फिर स्प्रिंग में ही इनिशिएटिव लेना पड़ेगा और बीज लगाने पड़ेंगे। इसके फूल देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं और एक साथ गुच्छों में फूल खिलते हैं। लेकिन कई लोग कह रहे हैं कि उनके मुरैया का पौधा सूख रहा है, अभी तक फ्लावरिंग नहीं हो रही है। तो मैं आपको आज के वीडियो में ये दिखा रही हूँ कि दो पौधे मैंने एक साथ लिए थे और एक पौधे को थोड़े से शेडी प्लेस पर रखा था और एक को पूरे दिन के सनलाइट में। ये बात मैं इसलिए बता रही हूँ कि इसकी सन रिक्वायरमेंट जो है वो पौधे के ऊपर डिपेंड करती है, यानी कि कभी-कभी ये पौधा पूरे दिन में बहुत अच्छे से पूरे दिन के सनलाइट में रहता है और कभी-कभी सूखने लगता है। तो यदि आप इस पौधे की नीड को समझेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ही इसे आप सनलाइट प्रोवाइड कीजिए, क्योंकि फ्लावरिंग वाला पौधा है तो सुबह के दो तीन घंटे की धूप तो ठीक है, लेकिन दोपहर के धूप से यदि आपके पौधे को नुकसान हो रहा है, पत्तियाँ मुड़ी हो रही हैं, सूख रही हैं, तो फिर इसे उठा करके आप किसी ऐसे जगह पे रख दीजिए जहाँ पर कि इस पौधे को सिर्फ मॉर्निंग या इवनिंग की धूप मिले। दूसरी चीज़ अभी मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि जिस साइड से मैंने रखा था सिर्फ उधर से फ्लावरिंग हुई है और दूसरे साइड से बिल्कुल भी फूल नहीं खिले हैं। तो यानी कि सन जिधर से है उधर से फूल खिला है, इसलिए पौधे को रोटेट करना ज़रूरी है। देखिए ये मेरा दूसरा पौधा है और ये पहले भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। उसके बाद मैंने पूरे दिन के सनलाइट में रखा और पौधे की ऐसी हालत हो गई। तो कहने का मतलब है कि वैसे तो ये सन लविंग प्लांट है, लेकिन धूप की रिक्वायरमेंट कितनी है ये आप अपने पौधे के नीड के अकॉर्डिंग समझें। यदि आपके पौधे की हालत ऐसी हो रही है, पत्तियाँ सूख रही हैं और गिर रही हैं, तो जो खाद मैं बता रही हूँ वही खाद आपको देना है। और ये इस टाइप के पौधे होते हैं कि इन्हें बहुत ओवर फर्टिलाइज आप करेंगे तब भी ये सूख जाएँगे। बहुत ज़्यादा खाद इन पौधों को नहीं चाहिए और अपने सीज़न में हर पौधा उसका सीज़न है तो वो फ्लावरिंग करेगा ही। अब आपको करना क्या है, इसमें जो पत्तियाँ सूख गई हैं उन्हें कट करके हटा दीजिए, पौधे की गुड़ाई कर दीजिए। अब वाटरिंग की बात करते हैं कि पानी कितना चाहिए। वैसे तो जितने भी फूलों वाले पौधे होते हैं उनके मिट्टी में मॉइस्चर को ज़रूर मेंटेन करके रखना चाहिए। तो मिट्टी कुछ इस तरीके से बनाइए जिसमें सैंड 40% आप ज़रूर मिलाइए, जिससे कि मिट्टी भुरभुरी बनी रहे। मिट्टी सूखी होगी और मॉइस्ट होगी तब भी आप अच्छी फ्लावरिंग और अच्छी ग्रोथ ले पाएंगे। देखिए जैसे इसकी मिट्टी मैं टच कर रही हूँ तो उंगली में मिट्टी लग रही है, तो ये सिचुएशन नहीं है पानी देने वाला।
और इसकी मिट्टी को टच करने पर नहीं आपके उंगली में चिपक नहीं रहा, इसका मतलब है कि अभी इसको पानी की रिक्वायरमेंट है। हमेशा गर्मियों में या सर्दियों में पानी देने के पहले ऊपरी सतह को, ऊपरी मिट्टी को ज़रूर चेक कीजिए। यदि मिट्टी में नमी है तो आप एक या दो दिन रुक करके पानी दीजिए, भले ही गर्मी है या सर्दी है या जो भी है, क्योंकि सीज़न में तो ठीक है, गर्मियों में हम सभी पौधों को सुबह शाम पानी देते हैं, लेकिन पौधे की नीड को देखते हुए ही हम वाटरिंग करेंगे तो पौधा बहुत अच्छे से फैलेगा और अपने फूलों को निकालेगा। अब बात यह है कि इसकी, इसको घना कैसे बनाएँगे? घना बनाने का वही तरीका है, डेड हेडिंग करते जाइए, जैसे जैसे इसके फूल खिल जाएँगे कट करते जाइए, थोड़ी थोड़ी सॉफ्ट प्रूनिंग कीजिए और पौधा गोल आकार ले लेगा और ये घना हो जाएगा। यदि इसमें डॉफ वेराइटी है या लॉन्ग वेराइटी है, दोनों के साथ आप ऐसा कर सकते हैं। ये परमानेंट पौधा है और पूरी गर्मी आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहेगा। सर्दियों में यदि इसके फूल नहीं आ रहे हैं तो इसे ऐसे जगह पे रखना होगा जहाँ पूरे दिन के इसे सनलाइट मिले। अब बात करते हैं, जब इतने फूल खिल रहे हैं तो ज़रूर इस पौधे पर माइट्स वगैरह का अटैक होगा, तो आप वही तरीका अपनाएँगे जो अपने सभी फूलों वाले पौधों के लिए आप करते हैं। या तो एक चम्मच शैम्पू या डिशवॉश सोप को पानी में डालिए और स्प्रे कर दीजिए हर एक पंद्रह दिनों पे। फंजीसाइड से भी स्प्रे कीजिए। यदि फंजीसाइड के स्प्रे से नहीं जा रहा है तो नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं। मतलब ये तीन चार चीज़ें हैं जो इस्तेमाल करके अपने पौधे को फंगस या माइट से बचा सकते हैं। देखिए ये जो गमला है ये छः इंच का है, तो यदि पौधे का आकार छोटा है, साइज़ छोटा है, तो बहुत बड़े गमले में इसे ना लगाएँ, क्योंकि यदि बहुत ज़्यादा रूट्स में पानी होगा तो इस वजह से भी पौधे ख़राब हो जाते हैं। इसे दो या तीन साल पर ही आपको रिपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। छोटे गमले में बहुत ही बढ़िया ये चलता रहता है। ये है वर्मी कंपोस्ट, एक मुट्ठी से भी कम दिया है मैंने क्योंकि अभी प्लांट न्यू है, तो आप एक मुट्ठी एक यदि अपने गमले के लिए दे रहे हैं, गमला आठ इंच का है तो एनफ है। फिर आप इसे चाहें तो एक से सवा महीने के बाद ही फर्टिलाइज़ करें। बीच में सिर्फ धूप और पानी का ख्याल रखें और ये ध्यान रखें कि पौधे पर चींटियों या माइट्स का अटैक ना हो। आपके पौधे में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती रहेगी। अब इसको रखना कहाँ है, मैं अब दोनों ही पौधों को ऐसे जगह पे रखूँगी जहाँ पर कि सिर्फ मॉर्निंग की सनलाइट मिले। और ये जो दूसरा वाला पौधा है जो ख़राब हो रहा है, इसकी अपडेट वीडियो मैं ज़रूर किसी वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो आप मेरे ख्याल से समझ गए होंगे कि पानी कितना देना है और किस तरीके के टेम्परेचर में रखना है। वैसे ये गर्म जलवायु वाले ही पौधे होते हैं, यानी कि गर्माहट इन्हें पसंद है, लेकिन मॉइस्चर के साथ हो सकता है कि पौधा नया था और हमने बहुत धूप दे दिया इसलिए पत्तियां गिर गई हों। मुझे उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।